Hii myself doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ट्राइग्लिसराइड बढ़ने के क्या क्या कारण हो सकते हैं और यदि लंबे टाइम तक ट्राइग्लिसराइड का लेवल हाई रहता है तो अपनी बॉडी पे उसका क्या क्या बुरे असर हो सकते हैं। तो ट्राइग्लिसराइड एक टाइप का फैट है जो कि अपने ब्लड में पाया जाता है और मेनली ये अपनी डाइट या खाने से अपने को मिलता है। तो खाने में जो भी अपन ऑयल लेते हैं और जो भी अपना फूड रहता है वो कन्वर्ट हो जाता है ट्राइग्लिसराइड में। तो खाने से अपने जो भी कैलोरी मिलती है उनमें से जितना अपनी बॉडी को ज़रूरत होती है वो कैलोरी अपनी यूज हो जाती है और जो भी एक्स्ट्रा कैलोरी रहती है वो स्टोर हो जाती है बॉडी में एज ए ट्राइग्लिसराइड। और वही ट्राइग्लिसराइड फिर काम आता है जब अपन खाना नहीं खाते हैं या फास्टिंग करते हैं तो उस टाइम पे वो कन्वर्ट हो जाता है और अपने को एनर्जी देता है। लेकिन लंबे टाइम तक ट्राइग्लिसराइड का लेवल यदि अपने शरीर पे हाई रहता है तो उसके कुछ बुरे असर हो सकते हैं। तो ट्राइग्लिसराइड का लेवल यदि ब्लड में बढ़ा हुआ है तो उसको बोलते हैं Triglyceridemia. और इसके बढ़ने के क्या क्या कारण हो सकते हैं वो अपन जानते हैं। तो सबसे पहले यदि अपन डायबिटिक हो या फिर अपना प्री डायबिटिक है, यानी इंसुलिन रेजिस्टेंस है अपना बॉडी में और उसको अपन प्रॉपर मैनेज नहीं कर सक करते हैं तो ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाता है। दूसरी कंडीशन होती है मेटाबॉलिक सिंड्रोम, यानी अपन ओबीज हैं, हाइपरटेंशन है, डायबिटिक हैं, तो उस कंडीशन में भी अपना ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ रहेगा। या फिर जैसे कई बार ट्राइग्लिसराइड बहुत ज़्यादा है तो वो मेटाबॉलिक सिंड्रोम भी कर सकता है। तीसरा कारण रहता है थायराइड हार्मोन। यदि अपने शरीर में थायराइड हार्मोन की कमी है तो वो ट्राइग्लिसराइड को बढ़ा देगा। नेक्स्ट है जेनेटिक डिसऑर्डर। कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं जिसमें फैट मेटाबॉलिज्म वगैरह डिस्टर्ब हो जाता है और वो जो भी अपन खाते हैं या उसको प्रॉपर कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं फैट को, और अपना बॉडी में ट्राइग्लिसराइड लेवल बढ़ जाता है। या किसी को फैमिली हिस्ट्री हो हाई कोलेस्ट्रॉल, या फिर किसी को लीवर की या किडनी की कोई डिजीज़ है तो भी ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाएगा। जो लोग बहुत ज़्यादा एक्सेसिव अल्कोहल लेते हैं, स्मोकिंग करते हैं, सेडेंट्री लाइफ स्टाइल जीते हैं और जो फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं, उनका ट्राइग्लिसराइड भी हाई रहता है। और जो बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग करते हैं लंबे टाइम तक और खाने में बहुत ज़्यादा सैचुरेटेड फैट लेते हैं, जैसे वनस्पति घी है, ऑयल है, ये सब लेते हैं, या फिर जो भी खाने में शुगर बहुत लेते हैं या सिंपल कार्बोहाइड्रेट जैसे चावल है, आलू है, मैदा खाते हैं, तो उनका ट्राइग्लिसराइड भी बढ़ा हुआ रहेगा। जो भी प्रोसेस्ड फूड लेते हैं या जंक फूड लेते हैं या जो फूड रहते हैं जिसमें एडेड शुगर रहता है, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स हैं या जूस हैं, वो सब कैंडी वगैरह हैं, ये सब भी ट्राइग्लिसराइड को बढ़ा। फीमेल की बात करें तो यदि प्रेगनेंसी में और मेनोपॉज में या फीमेल कुछ हार्मोन्स की टेबलेट लेती हैं तो उनका ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाता है। बॉडी में कोई इन्फ्लामेटरी कंडीशन रहती है, जैसे कोई गठिया की दिक्कत है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस है तो भी ट्राइग्लिसराइड लेवल बढ़ जाता है। या फिर कुछ मेडिकेशन है जो कि अपन लंबे टाइम तक लेते रहते हैं, जैसे स्टेरॉइड है, डाययूरेटिक है, बीटा ब्लॉकर्स है या कुछ इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग है, यदि वो अपन लंबे टाइम तक लेते हैं तो अपना ट्राइग्लिसराइड लेवल बढ़ जाता है।
अब यदि ट्राइग्लिसराइड लेवल अपना लंबे टाइम तक बढ़ा रहेगा तो अपने बॉडी पे क्या क्या असर हो सकते हैं वो जानते हैं। तो सबसे पहले है आर्टरियोस्क्लेरोसिस। आर्टरियोस्क्लेरोसिस का मतलब है कि ट्राइग्लिसराइड ये कोलेस्ट्रॉल के साथ में मिल के अपने जो ब्लड वेजल्स रहती हैं यानी नसें रहती हैं उनके अंदर ये जमा होता रहता है और उनको हार्ड बनाते जाता है और धीरे धीरे जैसे जैसे ये जमा होएगा ये लीज का लेवल बढ़ेगा ये उसको नैरो कर देगा ब्लड वेजल्स को और धीरे धीरे जब वो नैरो होके बंद हो जाएगी तो यदि वो हार्ट की नस बंद होती है तो हार्ट अटैक कर देगा, यदि ब्रेन की नस बंद होएगी तो वो स्ट्रोक कर देगा, पैरालिसिस कर देगा। ऐसे यदि वो पैर की नस में बंद होता है, ब्लॉक होता है तो पेरिफेरल आर्टेरियल डिजीज हो जाती है। और इधर कैरोटिड आर्टरी रहती है, यदि वो बंद होती हैं तो कैरोटिड आर्टरी डिजीज हो सकती है जिसमें अपने को ऊपर सप्लाई प्रॉपर ब्लड नहीं मिलेगा, अपने को चक्कर है, बेहोशी वगैरह आ सकती है। दूसरी कंडीशन रहती है इन्फ्लामेशन ऑफ द पेनक्रियाज, यानी पेनक्रियाटाइटिस कर देगा और पेनक्रियाटाइटिस एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है, कई बार इसमें पेशेंट एक्सपायर भी हो सकता है। इसके अलावा यदि लगातार हाई ट्राइग्लिसराइड रहेगा तो वो लीवर को भी डैमेज करेगा, लीवर में फैटी लीवर हो जाएगा और गाल स्टोन बनने लग जाते हैं, तो गाल ब्लेडर में स्टोन भी बन जाते हैं यदि हाई ट्राइग्लिसराइड लेवल रहता है। तो इस तरह ट्राइग्लिसराइड लेवल से ये कुछ हार्मफुल इफेक्ट होते हैं। लेकिन ट्राइग्लिसराइड यदि लंबे टाइम तक अपने शरीर में हाई भी रहता है तो इसका कोई सिम्टम अपने को वैसे फील नहीं होएगा, तो अपन अपना रूटीनली अपने को चेक करवाना चाहिए। यदि अपना नॉर्मल रेंज से बाहर है ट्राइग्लिसराइड तो उसके लिए अपने को डाइट मॉडिफिकेशन है, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करना है, एक्सरसाइज करना है, स्मोकिंग क्विट करना है। और यदि फिर भी कंट्रोल नहीं होता है तो कुछ मेडिसिन भी ले सकते हैं, लेकिन इसको अपने को नॉर्मल रेंज में मेंटेन करके रखना रहता है ताकि अपने शरीर पे उसके बुरे असर ना हो। ट्राइग्लिसराइड को कैसे मेंटेन कर सकते हैं अपन, इसके बारे में एक वीडियो पहले बनाया है, वो आप देख सकते हैं कि बिना मेडिसिन के कैसे ट्राइग्लिसराइड को अपन कंट्रोल कर सकते हैं, तो वो ज़रूर देखें और अपने आसपास के लोगों को भी बताएं। Thanks.